हेलो एवरीवन, अभी है रात का टाइम और ये हमारा डिनर जो आया है वो बाहर से आया है और डिनर में चिकन बिरयानी जैसा कि आप लोगों देख ही रहे हो। तो ये दो किस्म का लेके आए हैं, एक ग्रेवी वाली और एक थोड़ी फीकी है। ये फीकी मेरे लिए और जो वो पहला आपने देखा वो बच्चों के लिए और उनके लिए था। अभी हो गई है सुबह और मैं आ गई हूँ अपने किचन में अपना ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। बच्चों ने पहले ही ब्रेकफास्ट कर लिया है तो सिर्फ अभी मैं अपने लिए ही बनाऊंगी और मैं इससे पहले आप लोगों का welcome कर देती हूँ अपने चैनल पर। Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं यहाँ सूजी में एक डेढ़ चम्मच मलाई और एक चम्मच नमक डाल के इसे सोख होने के लिए रख दूंगी ताकि सूजी मेरा फूल जाए। तो मैंने उसमें सूजी डाला है, उसके बाद मलाई डाला है, उसके बाद मैं नमक डालूंगी। और मैं नमक से पहले चीनी का डब्बा ले आई थी, इसलिए मैंने चीनी के डब्बे को रख दिया। और अब मैं ले आई हूँ नमक का डब्बा और इसे डाल के, इसमें पानी डाल के फिर मैं इसे रख दूँगी ताकि सूजी मेरा फूल जाए, क्योंकि सूजी को फूलने में वक्त लगता है। तो इसमें मैं नॉर्मल पानी ही डालूँगी। सूजी को फूलने छोड़ के मैं चली गई थी नहाने के लिए और नहा, क्योंकि मैंने नहाया नहीं था और जब तक मैं नहा कर आई तब तक मेरा सूजी फूल चुका था अच्छी तरह से। तो उसमें मैंने प्याज, मिर्च और गाजर डाल दिया है। गाजर को मैंने कद्दूकस कर लिया है और फिर अच्छी तरह से पानी उसमें मेरा, मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और पानी डाल के उसे अच्छी तरह से फेंट लिया है और तवा में घी लगा के मैंने इसे डाल दिया है बैटर को और इसे ऐसे फैला के मैं इसके ऊपर से थाली ढक दूंगी और उसके बाद मेरा ये चीला तैयार हो जाएगा। और इससे आप दही के साथ भी बना सकते हैं, जैसे मैंने मलाई डाला था उसमें दही डालकर, पर मुझे ज़्यादा मलाई वाला ही पसंद है तो मैं ज़्यादा करके मलाई वाला ही बनाती हूँ। ये हेल्दी ब्रेकफास्ट होता है हमारे लिए, हेल्दी एंड टेस्टी, तो इसलिए मैं हफ्ते में एक आध बार बना लेती हूँ अपने लिए। अभी मैं इसे पलटने की कोशिश कर रही हूँ जल्दबाजी में, पर ये हुआ नहीं था इसलिए ये पलट नहीं पा रहा था। और अब ये पक चुका है तो मैं इसे पलट दूंगी और अच्छी तरह से मैं उलट पलट के इसे सेक लूँगी।
तो अभी ये पलट चुका है और ये पक भी चुका है तो थोड़ी देर मैं और छोड़ दूँगी इसे। और इधर मैंने चाय बैठा रखा है, जो कि मेरी पक रही है और ये भी पक ही चुकी है और चीला भी मेरा मेरा तैयार हो गया है। तो आप देख लो मेरे चीले का कलर कितना सुंदर आया है और जितना सुंदर इसका कलर है, उतना ही अच्छा इसका टेस्ट है। टेस्ट था मीन्स अभी तक तो मैं खा चुकी हूँ इसे और ये हो गई है मेरा चीला तैयार बनकर। तो हम चलते हैं अब फटाफट अपना नाश्ता कर लेते हैं।
ये चले गए। ये आए थे ड्रेसिंग करवाने के लिए मेरा। और ये जो हमारी ट्यूबलाइट है, ये देखिए कैसे हो रहा है। और और देखिए मेरे घर की क्या हालत हुई पड़ी है। और ये कैंटीन का सामान कल लेकर आए थे तो यहाँ पड़ा हुआ है आधा और आधा उधर पड़ा हुआ है। तो मैं अभी दिखाऊँगी आप लोगों को कि क्या क्या ये लेके आए थे। आप लोग सोच रहे होंगे कि ये कल भी गई थी ड्रेसिंग के लिए और आज भी गई है तो ऐसा नहीं है। मैं परसों गई थी ड्रेसिंग के लिए, कल मैंने कोई भी ब्लॉग नहीं बनाया, कल मैंने पूरा दिन आराम किया है, कुछ भी काम नहीं किया। तो ये एक दिन बाद का ब्लॉग है। सुबह आप लोगों ने देखा मैंने ब्रेकफास्ट बनाया, उसके बाद से मुझे बिल्कुल ही टाइम नहीं मिला कि मैं आप लोगों से बात करूँ। और मैं अभी खा ही रही थी, तब तक ये आ गए जल्दी चलो जल्दी चलो। तो मैं चली गई, फिर वहाँ से मैंने अपना सूट भी लेके आया। फिर इनको टाइम मिलेगा नहीं और मैं, मेरा अकेले जाने का मन नहीं था तो हम उधर से ही अपना सूट भी लेते हुए आए। और मैंने एक इयरिंग भी लाया है, ये देखिए। सूट मेरा सिल गया था, कल ही लाना था मुझे क्योंकि कल पाँच तारीख था, उन्होंने बोला था पाँच को दूँगा, पर कल मैं गई नहीं और इनको भी टाइम नहीं था। ये कल गए थे सुबह सात बजे और शाम को आए थे साढ़े छः बजे, तो उसके बाद मैंने इनको बोला नहीं, तो आज मैं लेके आ गई। और अभी मैं चलूँगी, लंच बनाऊँगी। लंच में और ये नहीं आएंगे लंच में, आज भी शाम को ही आएंगे, चार बजे बोल के गए हैं। तो लंच में मैं आज बनाऊंगी खिचड़ी, क्योंकि आज शनिवार है और शनिवार के दिन खिचड़ी खाना अच्छा होता है।
पर हर सैटरडे को नहीं बनाती हूँ मैं, क्योंकि इन लोगों को इतना पसंद नहीं है, पर आज मैं बनाऊँगी।
आज मैं झटपट वाला खिचड़ी बनाने वाली हूँ। जो मेरा वीडियो पहले से देख रहे हैं, उन्हें पता होगा कि मेरी उंगली में चोट लगी है, जिसकी वजह से हमारे घर में एक वक्त खाना बनता है तो दूसरे वक्त नहीं बन पाता है। तो मैं सोचती हूँ कि मैं कुछ ऐसा बना लूँ जिससे कि मुझे ज़्यादा तकलीफ़ भी ना हो और हमारा पेट भी भर जाए। तो इसलिए मैं आज झटपट वाली खिचड़ी बना रही हूँ। तो मैंने सबसे पहले ऑयल डाला था, उसके बाद उसमें जीरा डाला, हींग डाला और प्याज, मिर्च, टमाटर डालकर वो जब भून पक गए तो मैंने उसमें मसाले डाल दिए हैं, नमक, हल्दी, धनिया पाउडर। और जब सारे मसाले भून जाएँगे अच्छी तरह से तो मैं उसमें सब्ज़ियाँ डाल दूँगी। और सब्जियों में मैंने डाला है आलू, गोभी, मटर और गाजर। और जब सब्ज़ियाँ मेरी पक जाएगी तो मैं इसमें डाल दूँगी दाल और चावल, जो कि मैंने पहले से ही भिगो के रख दिया है। तो अब मैं एंड में डाल रही हूँ नमक और नमक डालने के बाद क्योंकि सब्ज़ियाँ मेरी पक जाए जल्दी से, इसलिए नमक डाल दूँगी और उसके बाद दाल चावल डालेंगे, उसके बाद गर्म पानी डाल देंगे, उसके बाद हम उसमें ढक्कन लगा के कुकर का और उसे एक सीटी आने तक ही पकाएँगे। और अभी मैं एक चम्मच गरम मसाला डाल रही हूँ चावल और दाल डालने से पहले। मेरे हस्बैंड और मेरे बच्चों ने मेरा बहुत साथ दिया है, जिसकी वजह से मैं अब ठीक हो रही हूँ और जल्द ही मैं पूरी तरह से ठीक हो जाऊँगी और फिर से मैं अपनी routine में वापस आ जाऊँगी। और अब मैंने दाल चावल डाल दिया है और पानी डालने के बाद मैं इसे ढक्कन लगा दूँगी। कल मेरे घर में कुछ भी नहीं बना। परसों जो ये लेकर आए थे, वही मैंने गरम करके दे दिया था। तो बच्चे भी खा लिए थे और ये भी खाकर चले गए थे। लंच में भी मैंने कुछ नहीं बनाया क्योंकि मेरा कुछ बनाने का मन ही नहीं कर रहा था, बिल्कुल पता नहीं क्यों। और ये सुबह उस दिन सात बजे गए थे और शाम को साढ़े छः बजे आए थे। तो इसलिए ये आते वक्त बाहर से ही चिकन बिरयानी लेते आए थे क्योंकि इनकी भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि आकर कुछ करे और मेरा मन बिल्कुल भी नहीं कर रहा था कि मैं कुछ बनाऊँ। तो इसलिए ये सोचे कि मैं बाहर से ही ले आता हूँ। तो ये लेकर आ गए थे उस दिन चिकन बिरयानी। तो वही रात का क्लिप था जो मैंने आप लोग को शुरुआत में दिखाई थी। और अब मेरा, मैंने इसमें लगा दिया है ढक्कन और एक ही सीटी लगाऊँगी मैं इसमें और मेरी खिचड़ी हो जाएगी तैयार।
एक सीटी ही लगाना है मुझे, एक सीटी लगाऊँगी, उसके बाद बंद कर देंगे हम इसे। और पापड़ देख रहे हो आप, मैंने निकाल के रखा है, इसे तलूँगी और उसके बाद हम बच्चों को दे देंगे खाने के लिए और मैं भी खा लूँगी। तो किचन का काम हमारा ख़त्म हो चुका है, ये सीटी मारेगा तो फिर मैं आ जाऊँगी इसके पास। मैं इस वाले रूम में आके बैठ गई हूँ और मैंने आप लोगों से बोला था कि मेरा सूट सिल के आ जाएगा तो मैं आप लोगों को दिखाऊँगी।
मैं दिखाऊँगी। बगल वाली दीदी का आज मैरिज एनिवर्सरी है, वो रात में ही आई थी बोलने के लिए। तो हम शाम को वहीं जाने वाले हैं तो मैं पहनूँगी तो आप लोग भी देख लेना। और अभी हम चलते हैं, लंच कर लेते हैं और लंच करने के बाद मैं आप लोगों को दिखाऊँगी जो कैंटीन से सामान आया है मेरा। और <laughs> यही लेके आए हैं इस बार, मैं नहीं गई थी। तो ये जाते हैं, जिन्होंने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा उनको पता होगा, मैंने उसमें बताया था। क्या हुआ जी? आ जाओ। मेरे बच्चे हैं ना, मैं ज़बरदस्ती लेकर आती हूँ वीडियो में, वो आना नहीं चाहते हैं। और हाँ तो मैं बोल रही थी कि जो पिछला वीडियो मेरा देखे होंगे उनको पता होगा कि मैंने बोला था मैं जाती हूँ तो कम सामान लेके आती हूँ, हमारे साथ उल्टा है। और ये जाते हैं तो जो ज़रूरत के हैं वो भी लेके आएँगे और जो ज़रूरत के नहीं है उसको भी उठा कर ले आएँगे। तो मैं दिखाऊँगी आप लोगों को कि क्या क्या ये लेकर आए हैं।
मैं और पीहू लंच कर रहे हैं, पर प्रिंस अभी नहीं कर रहा है क्योंकि उसका अभी खाने का मन नहीं है। और मेरा ये वीडियो लंबा हो गया था तो इसलिए मैंने इसे दो भागों में बांट दिया है। तो जो इस वीडियो का दूसरा पार्ट है वो कल आएगा और उसी में आपको मेरा सूट और कैंटीन के सामान देखने को मिलेंगे। तो आप मेरे उस ब्लॉग का इंतज़ार करिएगा और मैं अपने इस वीडियो का यहीं पर एंड कर रही हूँ। आप लोगों को मेरा ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और प्लीज़ कमेंट करके जाइएगा और बताइएगा कि आपको मेरे ब्लॉग कैसे लगते हैं।
और मेरे कल के ब्लॉग का इंतज़ार भी करिएगा। तो हम दोनों माँ बेटी यहाँ बात करते हुए अपना लंच एंजॉय कर रहे हैं और आप लोग को बोलते हैं बाय बाय।